नमस्कार चटपटी बेंजन में आपका स्वागत है आज हम कच्चे केले के छिलके की चटनी बनाएंगे जो बहुत ही स्वाधिश्ट और पोश्टिफ होती है चटनी बनाने के लिए इन सब चीजों के आवसकता होगी चार पाच कच्चे केले के छिलके लिए है इसे उवाल लिए है इसे टुकडों में काट लेंगे दस बंद्रा लहसुन के कली तीन चार हरी मिर्च सुखी लाल मिर्च दो तिन आधी चोटी चमाच जीरा आधी चोटी चमाच राई सरसो का तेल आवसकता के नुसार लेंगे नमक स्वात के नुसार और पानी आवसकता के नुसार तो सबसे पहले हम चिलकों को टुकडों में काट लेंगे और इसे फ्राई करेंगे तेल गरम कर लिए है अब इसमें जीरा और राई को डालेंगे शुकी लाल मिज को भी डाल देंगे इसे ब्राउन होने तक पका लिए है अब इसमें लासून और हडी मिज़ा देंगे इसे तास खिल्टो को भी डाल के भून देंगे इसे जादा नहीं भून देंगे एक ब्रॉमिना जादा नहीं भून देंगे ते जार में भर के पीस लेंगे अब इसमें पानी डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे अब इसे पीस लेते हैं चटनी को पीस लिया है अभी जिन्नी कर लेंगे अब इसे केले की छिल्के की स्वादिश चटनी बन के तयार है अगर आपको मेरे रेसीवी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूए झाल